हलो बच्चो आज हम देखने जा रहे हैं वरक्षिप नमबर 45 जो की पेज नमबर 45 फर हैं और यहां भी हमें रीड दे स्टोरी, क्यार्पुली कहानी को ध्यान से पढ़ें और इनकी कोशन्स के आंसर दें Once a crow was very thirsty, एक चो कववा था, वो क्या था? एक बार एक कववा बहुत प्यासा था, thirsty मतलब प्यासा होना He saw a pot, उसने एक pot देखा, there was very little water in it, उसमें बहुत थोड़ा सा पानी था The crow could not reach down the water, जो crow था, वो कहां तक पहुच नहीं पा रहा था, reach मतलब पहुचना, पानी तक वो नहीं पहुच पा रहा था He dropped some stones, उनने क्या किया, कुछ पत्थर ला करके उसमें, इसमें डाले, pot के अंदर डाले The pot, in the pot, into the pot, the water came up, पानी कहां आया, उपर आया, and the water and flew away happily तो यह जो एक poem भी है, इसम poem की तरह भी हमने सुना होगा, कि एक कववा प्यासा था, घरे में पानी थोड़ा था, कववा लाया, कंकर आया, उपर उसमें पिया पानी और खतम होगी कहां नहीं इस तरह से आपनी poem बच्पन में सुनी हो, तो हम इसी कहानी को आगे बढ़ाते हुए, आईए हम देखें इसके question answers, इस तरह से करना है, now answer the question, आप प्रशनों के उत्तर दीजिए, fill in the blanks, help for the box, यह box की सहता से इसमें जो शब्द दिये गये हैं, इनकी सहता से हमें इनमें fill up क करना है, तो once earth was very thirsty, कौन था, प्यासा कौन था, तो जो crow था, वो प्यासा था, तो यहाँ पर यह जो crow लिखा है, हम यहाँ पर यहाँ पर पील करने के लिए दिया गया है, रिक्तिस्थान है, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, crow, c, r, o, w, crow, इस तरह से हम लिखेंगे, फिर next, he saw, क्या दिखा हुसने, a pot, he saw a pot, pot की spelling लिखेंगे, p, o, t, pot, next, he put some, क्या उसने डाले, कुछ उसने क्या डाले, यहाँ पर देखिए, some stones, तो हम यहाँ पर stone की spelling लिख देंगे, s, t, o, n, e, s, stones, ठीक है, फिर, the, came up, तो, क्या आया, उपर, पानी जो है, यह, water, क्या आया, उपर, आ गया, है न, तो, क्या लिखेंगे, the water, यहाँ पर क्या जाएगा, w, a, t, e, r, water, came up, the crow, drank the water, and, क्या हुआ, फिर, उस, कहा चला गया, flew away, f, l, e, w, flew away, इस तरह से हमें इसको fulfill करना था, आप देखिए, यहाँ नीचे जो question आया है, वो क्या आया है, the two, write two words from the story that began with C, अब यहाँ पर हमें C से शुरू होने वाले दो शब्दों को लिखना है, तो सबसे पहला शब्द हम देखें कि सबसे पहला शब्द क्या है, तो प्रो आया है इसमें, और दूसरा कैम आया है, यह हम लिख सकते हैं और आपको जो भी समझ में आरहा है इसमें 2 words C से चुरू हुआ है तो आपको लिख सकते हैं लेकिन जो यहां पर verbs है तो आपके लिखी कैम आया है और एक और की आया है जो bird का नाम है मतलब की crow भी आया है फिर इसके बाद अगर हम देखें तो प्रो फूड के सारे सी से शुरू होने वाले हैं तो हम यहां पर क्या लिखेंगे सबसे पहले सी आर ओ डब्ल्यू क्रो और दूसरा कौन सा है केम जो है वर्ब का सेकेंड फॉर्म है जो कि हमें यहां पर बताया गया है तो बच्चो इस तरह से हमारी वक्षिट नमबर 45 कम्पीट होती है ककी की तरह है बढ़ते ही आर इस वɐR friend War 1 है na यहां पर जो लिखा है यहां आपको राइटिंग करनी है तो आपको क्या क्या लिखना है यहां पर हम देखते हैं अब देखिए आपको क्या लिखना है Read the paragraph दिये गए paragraph को ध्यान से पढ़िए My name is Kusum I am from Jhabua It is in MP I go to Model Primary School Jhabua I am in Class 6 यह इसमें Class 6 के बच्चे ने अपना पुरा यहां पा जो है introduction दिया है छोटा सा अब देखिए अब कुसum के बारे में दिये अनुसार लिखिए तो हम क्या लिखेंगे कुसum का क्या नाम है भई तो उसका नाम पूरा क्या है कुसum ठीक है देन उसके बाद हम लिखेंगे कि place कहां पर रहने वाली है वो हो Jhabua की रहने वाली है J H A B U A Jhabua ठीक अब उसके बाद देखिए state यह कहां पर है तो यह है MP state में स्थीथे जबवा फिर next question school तो कौन से school में पड़ती है model M.O.D.E.L. model primary प्राइमरी school जाबवा J.H.A.B.U.A. जाबवा फिर किस क्लास में है तो वह 6th क्लास में है यह उसका इंटोरक्षन हो गया जो छोटा सा हम बता सकते हैं कि My name is Kusum मैं कहां रहती हूँ अगर पुछते हैं Where do you live तो I live in इंटोर फिर वीचिस दे स्टेट तो MP और कहां पर स्कूल है model प्राइमरी स्कूल जाबवा क्लास कौन सी है तो 6th क्लास हम इससे बता सकते हैं अब देखिए worksheet number 47 यहां देखिए कि now write about yourself हमारे खुद के बारे में हमें कितने 6 बार की लिखना है तो यहां हम लिखें यह sentences आपको अपने बारे में लिखना है 6 sentences इसमें आपका नाम आपके फादर का नाम मदर का नाम आप कहां रहते हैं इस सारी sentences पुद के बारे में लिखें जाए I study in कोल जी क्लास में बताया तो यहां पर हम 6th क्लास लिख देंगे My father's name is Mr. Rohi My mother's name is Shanti and आप जहां रहते हैं वहां का जो नाम है City का उसे आप यहां फुल्फिल कर दें 6 number sentence में तो बच्चों यह थी हमारी worksheet number 47 इसे हमें इस तरह से फुल्फिल करना है और हमारे बारे में sentences लिखने थे आप लोग अच्छे से इसे read करिए और पढ़िए इसे बार बार writing करिए इसका ताकि आप इसे अच्छे से सीख जाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो पसंद आए चनल को लाइक करें सस्क्राइब करें शेयर करें थैंक्यू फॉर वाचिंग